नदी में पानी भरते ही कई गाउं का मुख बाजार से संपर्ख तूटा बे मौसम तेज बारिश से तेजी से बार का कहरगी देखने को मिल रहा है उत्तर बिहार के कई इलाकों में बार की सिति बन गई है बार के कारण कई लोगों का आवा गमन ठप हो गया है और बाजार और अन्यातायात संबंधित संपर्ख भी तूट गए कमला नदी पर टेक्टार की पास बना हुआ लकरी का चचरी पहले से ही डूपने के कगार पर था पानी अधिक होने के कारण आज लकरी का या पुल डह गया पानी अधिक होने से लोगों का आवा गमन ठप हो गया है इस अचरी मदूभनी और दर्भंगा जिला के कई गाउं को एक साथ जोड़ती है इन गाउं का मुख बाजार टेक्टार है जो नदी में पानी बढ़ने के करण संपरके बिल्कुल तूट गया है पानी बहुत जादे हो गया है इसलिए लजका किस टाइम में बह जाएगी उसका कोई ठीक नहीं है इसलिए जिला प्रसासन एबं मेले मुराडी महन जहासे अनुरोध है यहां पर अभिलम नाओं की बिवस्था कर दे नहीं तो यहां पर लोगों को बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ेगा अमान के चलागा इस टूट जाएगा लजका तो ततकाल अभी टूटने वाला हम जाए तो यहां पर आबागमन का अस्ता सफा बंध हो जाएगा अच्छा है लगभा कितने अदमी किन्दे गाउं का आदमी इधर से गुजरते हैं यहां पर कर दस गाउं का अब पानी कैसे बह रहा है पानी करेफार बहुत तेजी में बह रहा है बहुत तेजी में अस्थानी लोगों का कहना है कि विधायक के द्वारा यहां एक पुल भी पास करवाया गया है लेकिन वैकल पिक रास्ता के रूप में परशासन की ओर से एक नाव मुहया करने की मां अच्छे नाव अभी तक नहीं मिला ला नाई की मांग कर आशे नाव मांग कर वे की मांग कर वे ततकाल हमां से त्रेद्गत है अहीं पार में तवेदुर में घुरिया हो हाथ बजा रहे सब कुतर नाहीं से हुई